Hi guys and welcome back to your own channel Deepak Yadav Education. Now उस वीडियो में हम लोग एक बहुत ही इंटरेस्टिंग टॉपिक के ऊपर बात करने वाले हैं, जिसमें हम लोग बात करेंगे सोकार वेटलैंड जो कि लद्दाख के अंदर लोकेटेड है, उसको डिक्लेयर कर दिया गया है भारत का बयालीसवां रामसर साइट। तो इस वीडियो में आप लोगों को जानने को मिलेगा ये रामसर कन्वेंशन क्या है और जो भी साइट्स, जो भी वेटलैंड इस लिस्ट के अंदर आते हैं उनको क्या बेनिफिट्स मिलते हैं, ये रामसर एग्जैक्टली क्या है, कहाँ से लिया गया है, इसके बारे में जानेंगे। साथ ही साथ ये सोकार वेटलैंड की लोकेशन, साथ ही साथ इसके साथ इसकी डिटेलिंग भी देखें। तो बहुत कुछ आप लोगों को जानने को मिलेगा इस वीडियो में, वीडियो को एंड तक देखना। और गाइस बढ़ते हैं आगे। नाउ अभी तक आपने इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो नीचे ऐसा रेड कलर का बटन आ रहा होगा, सब्सक्राइब कर लेना, बेल आइकन प्रेस कर लेना ताकि आप कोई भी वीडियो की नोटिफिकेशन मिस ना कर सको। और एक और बात बताना चाहूंगा कि अगर आप लोग इस लेक्चर की पीडीएफ डाउनलोड करना चाहते हो तो नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में Telegram link दिया हुआ है, उस लिंक के ऊपर क्लिक करना और जाकर उस टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन कर लो, क्योंकि वहां पर मेरी सारी जितनी भी वीडियोस चैनल के ऊपर अपलोड होती हैं उनका नोटिफिकेशन, साथ ही साथ ढेर सारी पीडीएफ्स भी मिल जाती हैं आप लोगों को। ओके, नाउ बढ़ते हैं आगे। और गाइज यहाँ पे बहुत सारे आर्टिकल्स ने इस न्यूज़ को कवर किया है, जैसे कि आप लोगों को दिख रहा होगा ये द ट्रिब्यून का आर्टिकल है। यहाँ बताया गया जो लद्दाख का सोकर वेटलैंड है उसको एक इंटरनेशनल इंपॉर्टेंस दे दी गई है। ओके, उसके बाद नेक्स्ट आर्टिकल आप लोगों को देखने को मिलेगा टाइम्स ऑफ इंडिया का। बिल्कुल सेम बात यहाँ भी कही गई, लद्दाख का सोकार वेटलैंड जो कॉम्प्लेक्स है उसको ऐड कर दिया गया है Ramsar Sites के अंदर में। और फिर अगेन यहाँ पे जागरण जोश का आर्टिकल देखने को मिलेगा, यानी कि सभी जगह पर इसको कवर करा गया है, तो आपके लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। नाउ यहाँ पर आप लोगों को देखने को मिलेगा हमारे एनवायरमेंट मिनिस्टर का ट्वीट, ये प्रकाश जावड़ेकर जी का यहाँ पे ट्वीट देखने को मिलेगा। इन्होंने भी यहाँ पर ट्विटर पे अपलोड करा कि जो ये सोकार इंडिया का लद्दाख के अंदर जो लोकेटेड वेटलैंड है उसको फोर्टी सेकेंड Ramsar Site declare कर दिया गया। यहाँ पे आपको कुछ इमेजेस देखने को मिलेगी। नाउ बढ़ते हैं अपने आगे, और अब पहले हम लोग क्या करेंगे, इस सोकर वेटलैंड की लोकेशन देखेंगे। ये सोकर आप कह सकते हो झील है, एक लेक है, उसको हम लोग लोकेशन देखेंगे। ये दिखेगा आप लोगों को लद्दाख वाला रीजन, ठीक है। यहाँ पर ये देखने को मिलेगा जो रेड कलर से लिखा हुआ है, रेड डॉट है, यह है सोकर, ठीक है। ये सोकर हो गया और इसके नीचे सो मोरीरी है, ठीक है। उसके ऊपर यहाँ पे पेगोंग लेक है। यहाँ पे एक बात और नोटिस कर लेना, सोकर को अभी मतलब कि अभी एक दिन पहले फोर्टी सेकेंड बार रामसर साइट डिक्लेयर करा गया है, लेकिन सो मोरीरी जो यहाँ पर एक और लेक है इसको ऑलरेडी हम लोग 2002 में 2002 में रामसर साइट डिक्लेयर कर चुके हैं। ओके, तो यहाँ पे दो एग्जैक्ट लद्दाख के अंदर में दो लेक हो चुकी हैं जिनको रामसर साइट के अंदर डिक्लेयर कर दिया गया है। नाउ आगे बढ़ेंगे, यहाँ पर थोड़ा सा आप लोगों को जूम करके दिखाया गया है, ये पेगोंगसो लेक है यहाँ पर, जो कि काफी ज्यादा न्यूज में है आजकल। क्यों आप लोगों को मालूम है, इंडिया चाइना के कॉन्फ्लिक्ट्स की वजह से।
सोकर ये लेक हमारी यहाँ पे लोकेटेड है और जो ये सोकर है इसमें दो वाटर बॉडीज हैं, ठीक है, एक सोकर है और एक कौन सी वाटर बॉडी है आगे हम लोग डिस्कस करेंगे। इसके अंदर दो वाटर बॉडीज ज्वाइंट हैं। नाउ यहाँ पे आप लोगों को देखने को मिलेगा सो मोरीरी लेक यहाँ पर है और इसको भी रामसर साइट डिक्लेयर कर दिया गया है 2002 में। मैं अगेन यहाँ पे ये चीज बता रहा हूँ तो आप नोट डाउन करके रखना, आपसे क्वेश्चन बन सकते हैं। नाउ सबसे पहले हम डिस्कस करेंगे ये रामसर कन्वेंशन है क्या। तो ये जो रामसर कन्वेंशन है ये वेटलैंड्स को क्या करता है, एक इंटरनेशनल इंपॉर्टेंस देता है, ठीक है। यानी जो भी हमारी लेक हैं, छोटे मोटे वेटलैंड्स हैं, लेक्स हो गए, पॉन्ड्स हो गए, उन सबको क्या करता है, एक इंटरनेशनल इंपॉर्टेंस देता है। कैसे इंपॉर्टेंस देता है, क्योंकि रामसर साइट एक लिस्ट बना के चलती है, उसके अंदर वेटलैंड्स को इंक्लूड करा जाता है, ठीक है। तो उसी तरीके से यहाँ पर इंडिया का जो बयालीसवां साइट है, वेटलैंड है, उसको यहाँ पर रामसर के अंदर डिक्लेयर कर दिया गया। अगर हम बात करें इस कन्वेंशन की, तो इस कन्वेंशन का जो नाम है रामसर, ये कहाँ से लिया गया, ईरान के अंदर एक शहर का नाम है रामसर, जहाँ पे इस कन्वेंशन को साइन करा गया था 1971 में। उसके बेसिस के ऊपर रामसर का नाम रखा गया है, इसी वजह से हम लोग इसको रामसर कन्वेंशन बोलते हैं। नाउ अगर हम बात करें पर्टिकुलरली कि इस का क्या बेनिफिट मिलता है, यानी कि कोई भी वेटलैंड, जैसे कि आज का ही एग्जाम्पल ले लें, जो सोकर हमारा लेक है उसको इस लिस्ट के अंदर डाला जाएगा तो उसे क्या इंपॉर्टेंस मिलेगी, तो उसको सबसे बड़ी इंपॉर्टेंस ये मिलेगी, देखो एक तो इंटरनेशनली वो जाना जाएगा, दूसरी चीज उसके प्रोटेक्शन के ऊपर पूरी तरह से काम करा जाएगा, उसे प्रोटेक्ट करा जाएगा, कंजर्वेट करा जाएगा, उसका एक सस्टेनेबल यूज करा जाएगा। ओके, नाउ आगे बढ़ेंगे, यहाँ पर ये रामसर का हमारा लोगो है, ये भी आप देख सकते हो। ये जो साइन करा गई थी ट्रीटी वो कब करी गई थी, सेकेंड फरवरी 1971 में। इसका लोकेशन है रामसर शहर ईरान के अंदर, ठीक है। कितनी पार्टीज हैं इसके अंदर, 171 पार्टीज हैं, और कौन-कौन सी लैंग्वेजेस इस्तेमाल करी जाती हैं ये भी आपके लिए इंपॉर्टेंट बन सकता है, English, French, Spanish and Persian. Okay, now यहाँ पर आप लोगों को फिर से वही देखने को मिलेगा, जो सोकर वेटलैंड कॉम्प्लेक्स है वो फोर्टी सेकेंड Ramsar साइट बन चुका है, जो कि लोकेटेड है हमारा यूनियन टेरिटरी ऑफ लद्दाख में, ठीक है। हमने लोकेशन देख ली। नाउ अब इस न्यूज़ को हम लोग थोड़ा सा डिटेल के अंदर देखेंगे। ये जो सोकर बेसिन है ये एक हाई ऑल्टीट्यूड वेटलैंड कॉम्प्लेक्स है, यानी कि जो ये आ, मैंने बताया आपको जो Tso Kar Lake है ये बहुत ही ऊंचाई के ऊपर लोकेटेड है, यानी कि दुनिया के, दुनिया के नहीं कह सकते हम, अगर बात करें इंडिया में सबसे ऊंची, सबसे ऊंची जगह पर कोई लेक लोकेटेड है तो वो है सोकर। ओके, मैंने आपको स्टार्टिंग में बताया था कि सोकर के साथ एक और वाटर बॉडी जुड़ी हुई है, वो कौन सी है? सोकर के साथ जो दूसरी वाटर बॉडी है वो है वो स्टार सपुक सो, ठीक है, स्टार सपुक सो इसकी दूसरा नाम है, दूसरा वाटर बॉडी है। तो ये दोनों वाटर बॉडी है दोनों आपस में मिली हुई हैं, ठीक है।
और अगर हम बात करें ये कहाँ पर सिचुएटेड है, ये सिचुएटेड है चांगथांग रीजन ऑफ लद्दाख में। ओके, इसको भी नोट डाउन कर लेना। इसको हम लोग सोकर कहते हैं, क्यों? क्योंकि इसका मीनिंग है व्हाइट लेक, ये सफ़ेद लेक के नाम से जानी जाती है, सफ़ेद झील कहा जाता है इसे। क्यों? क्योंकि होता क्या है, सर्दियों में वहां पर माइनस फोर्टी डिग्री सेल्सियस हो जाता है। माइनस फोर्टी डिग्री सेल्सियस यानी कि सब कुछ फ्रीज हो जाना, बंद हो जाना, सब कुछ जम जाना। तो उसलिए हम लोग नवंबर में अलाउ नहीं करते, वहाँ पे टूरिज्म के लिए अलाउ नहीं करा जाता, ठीक है, नवंबर से लेके मई तक। लेकिन उसी के साथ साथ होता क्या है कि जो ये Tso Kar Lake है, ये इसमें से जो पानी है वो पूरा का पूरा इवेपोरेट हो जाता है। और उसके बाद क्या होता है वो आ, नमक, देखो एक तो है क्या, ये जो सोकर हमारी लेक है ये एक सेलिन वाटर पाया जाता है, इसके अंदर खारा पानी पाया जाता है। तो फिर जब वो पानी सारा का सारा इवेपोरेट हो जाता है उसके बाद नमक दिखाई देता है, ठीक है, तो उसकी वजह से हम लोग क्या कहते हैं, इसे वाइट लेक कहते हैं। ओके, नाउ अगर हम बात करें ये जो सोकर बेसिन है इसको एक इंपॉर्टेंट बर्ड एरिया भी बोला जाता है। ये बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ है, UPSC पहले क्वेश्चन पूछ चुका है इंपॉर्टेंट बर्ड एरिया से। तो इंपॉर्टेंट बर्ड एरिया भी बोला जाता है किसको, सोकर बेसिन को। यानी यहाँ पे बहुत सारी इंपॉर्टेंट बर्ड्स आती हैं और वो कौन सी हैं यहाँ पे आप लोगों को देखने को मिलेगा। जो ये साइट है इसमें one of the most important breeding area माना जाता है किसके लिए, ब्लैक नेक्ड क्रेन के लिए। ये एक बर्ड है इंडिया के अंदर जिसका नाम है ब्लैक नेक्ड क्रेन। ये बहुत इंपॉर्टेंट स्पीशी है जो कि वहां पर पाई जाती है, उस साइट पर पाई जाती है, जिसका साइंटिफिक नेम है ग्रस निग्रिकॉलिस, ठीक है। ये इंडिया के अंदर मिलती है। पहले मैं आपको इसकी पिक्चर दिखा देता हूं, ये आपको क्लियरली पिक्चर दिखेगी। ब्लैक नेक नाम ही दे रखा है तो आप समझ ही जाओगे इसकी गर्दन काली होती है, इस वजह से इसका नाम जो है ब्लैक नेक रख रखा है। ओके, नाउ ये जो हमारा इंपॉर्टेंट बर्ड एरिया है, यहाँ पे बहुत सारी, इसके अलावा जो ये बर्ड है इसके अलावा और भी बहुत सारी स्पीशीज आती हैं जो कि आप लोग को यहाँ पर दिख रही होंगी। मैं आपको एक बार नाम रीड करके बता देता हूँ, लेकिन जो आपको याद रखना है वो सिर्फ ये इस वाली स्पीशीज को याद रखना है, बहुत इंपॉर्टेंट स्पीशीज है ये, ठीक है। बाकी के मैं नाम बता देता हूँ क्या क्या है, जैसे कि great crested grebe, bar headed geese और ruddy shelduck, brown headed gull, lesser sand plover और बहुत सारी स्पीशीज वहां पर पाई जाती हैं, ठीक है। नाउ आगे बढ़ेंगे हम लोग, ये पिक्चर हम लोगों ने देख ली और कुछ इंपॉर्टेंट इंफॉर्मेशन है यहाँ पे आप, आपके लिए जानने के लिए, वो क्या है, सो मोरीरी, जो लेक मोरीरी है इसे हम लोग माउंटेन लेक भी बोलते हैं। इस लेक, ये जो लेक है इसको भी 2002 के अंदर रामसर कन्वेंशन के अंदर डाल दिया था, रामसर वेटलैंड साइट के तौर पर इस इसको भी इस लिस्ट के अंदर डाल दिया और इसको भी एक प्रोटेक्शन मिल रहा है under this, under this list. Okay, तो ये जो लोक है, लेक है कहाँ पर, चांगथांग प्लेट्यू में ये लोकेटेड है, लद्दाख वाले रीजन में, ठीक है। तो एक बार मैं आपको फिर से लोकेशन दिखा देता हूँ इन लेक्स की। यहाँ पर आप लोग को देखने को मिलेगा ये लद्दाख हमारा यूनियन टेरिटरी, यहाँ पर सोकर है और यहाँ पे सो मोरीरी। अब ये दोनों ही मिलकर ये रामसर कन्वेंशन लिस्ट के अंदर आ चुकी हैं। ओके, तो गाइज इसी के साथ होता है आज का हमारा इस वीडियो का एनालिसिस पूरी तरह से, पूरी तरह से समाप्त। आई होप आप लोगों को चीज़ें समझ में आ गई होंगी और वीडियो पसंद आई तो लाइक जरूर करना और अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन प्रेस कर लें। तो गाइज आज के लिए बस इतना ही, मिलेंगे आप लोगों से नेक्स्ट वीडियो में।